आज हम बात करेंगे BPSC Exam से रिलेटेड टू इम्पोर्टेंट पॉइंट के बारे में। पहला, BPSC का Exam kab hoga, CDPO का Exam kab hoga और साथ ही bihar daroga का Exam कब होने वाला है, उनका क्या ऑफिशियली डेट अनाउंस है या नहीं है। दूसरी चीज़ हम बात करेंगे अभी तक कितने Exam पोस्टपोन्ड कर दिए गए हैं BPSC के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू, और 67वीं BPSC का Exam जो अपने निर्धारित डेट 12 दिसंबर 2021 को होने वाला था, क्या वह इस डेट पर होगा या नहीं होगा, तो उसका नेक्स्ट डेट क्या है। तो चलिए हम इसके बारे में स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं कौन-कौन सा Exam अभी पोस्टपोन्ड किया गया है BPSC के द्वारा, जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। तो नोटिफिकेशन की बात हम बाद में करेंगे, पहले आप इन्फॉर्मेशन देख लें। यहाँ 22 सितंबर को एक नोटिफिकेशन दिया गया था regarding postponement of child development project officer preliminary competitive exam schedule on 31 अक्टूबर 2021। मतलब 31 अक्टूबर को जो CDPO का Exam था उसे पोस्टपोन्ड करने के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन दे दिया गया है। इसके साथ ही एक दूसरा नोटिफिकेशन और आया था जो 17 सितंबर को आया था, regarding postponement of assistant engineer civil electrical civil फिर है सिविल और मैकेनिकल कॉम्पिटिटिव Exam से रिलेटेड जो कॉम्पिटिटिव Exam होने वाले थे, ये Exam होने वाला 24 सितंबर और सत्तर, चौबीस, चौबीस पच्चीस सितंबर और सत्ताईस अट्ठाईस सितंबर को। इसके रिगार्डिंग भी और ऑफिशियल नोटिफिकेशन दे दिया गया है कैंसिलेशन की, पोस्टपोनमेंट की। और एक और Exam था देखिए यहाँ पर, जिसके बारे में इन्होंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिला है पोस्टपोनमेंट का। यह postponement of motor vehicle inspector written competitive examination schedule on 17-18 सितंबर 2021। 17-18 सितंबर 2021 को जो Exam शेड्यूल था उसके बारे में हम यहाँ पर नोटिफिकेशन देखेंगे। इन सभी में रीजन दिया गया है BPSC के द्वारा कि पंचायत इलेक्शन की वजह से ये सब के सब Exam पोस्टपोन्ड किए गए हैं, लेकिन अभी तक 67वीं BPSC के लिए कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि 100% यह Exam अब 12 दिसंबर को नहीं होगी, क्योंकि अभी उसका नोटिफिकेशन आया है और नवंबर तक नोटिफिकेशन के अनुसार Exam फॉर्म फिल करने का डेट दिया गया है, तो दिसंबर में यह Exam कतई नहीं हो सकती है, पहली बात। दूसरी, जब अभी तक सारे Exam यदि पंचायत इलेक्शन की वजह से पोस्टपोन्ड किए गए हैं तो 12 दिसंबर का भी को भी इलेक्शन है पंचायत का, तो इस डेट पर तो अब होगी नहीं। अब हम बात करते हैं यह एग्जाम होगी कब। देखिए, इसकी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन कोई नहीं है, लेकिन इंटरनल सोर्स, सोर्स से यदि पता चला है, आप इसके इंटरनल अलग-अलग कई तरीके होते हैं जहां से कुछ इन्फॉर्मेशन बाहर आती है, उसके अकॉर्डिंग पता चला है कि 9 जनवरी, ठीक है, और 23 जनवरी और 13 फरवरी, इन तीन डेटों में जैसे एग्जाम होने की संभावना है। जिसमें 9 फरवरी को पता चला है कि आपके bihar daroga का एग्जाम होने वाला है, 23 को CDPO का और 13 फरवरी को 67वीं BPSC का एग्जाम होने वाला है। पहले ही मैं आपको बता चुका हूं, यह कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऑफिशियली किसी वेबसाइट पर नहीं डाला गया है, यह मुझे किसी न किसी दूसरे सोर्स से पता चला है और यह उम्मीद है कि यह नाइन्टी पर नाइन परसेंट यह ट्रू इन्फॉर्मेशन है। इस तरह की ट्रू और सटीक इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए।